नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे खास प्रोग्राम में। दोस्तों, नवरात्र चल रहे हैं और नवरात्र विशेष प्रोग्राम हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो आपको देवी को कैसे प्रसन्न करना है, कैसे कोई भी आपकी मनोकामना है उसके लिए जत्न करना है, यानी को देव, देवी को प्रसाद चढ़ाना है, विधि विधान से पूजा करनी है, ये हम लगातार आपको हर दिन बता रहे हैं। आज तीसरे दिन की बात करेंगे और इसे बताने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित मुकेश शास्त्री जी। पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है।
जयकारा शेरावाली का बोल सांचे दरबार की जय।
तो पंडित जी, सबसे पहले शुरुआत शुभ संयोग के साथ करना चाहेंगे।
First India News के सभी दर्शकों को शारदीय नवरात्रि के तृतीय दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। शारदीय नवरात्र के तीसरे दिन मां चंद्रघंटा की पूजा विधि के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। साथ ही कुछ चमत्कारिक उपाय भी आज आपको हम बताएंगे। तो जल्दी से कागज कलम लेकर बैठ जाइएगा, लिखते जाइएगा। शनिवार दिनांक 9 अक्टूबर 2021 को आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि रहेगी। चतुर्थी तिथि क्षय रहेगी। आप सभी दर्शक ध्यान रखिएगा, चतुर्थी तिथि क्षय रहेगी। विनायक चतुर्थी का व्रत शनिवार को ही किया जाएगा। जो चतुर्थी व्रत करती है महिलाएं, विनायक चतुर्थी का व्रत शनिवार को ही किया जाएगा। यानी तीसरे दिन जो है नव, शारदीय नवरात्र के तृतीय दिवस चतुर्थी व्रत किया जाएगा, क्योंकि चतुर्थी तिथि क्षय रहेगी। इसी कारण से एक नवरात्रा इस बार घट रहा है, तो 8 दिन के नवरात्रा रहेंगी। तो नवरात्रा के तीसरे दिवस देवी चंद्रघंटा की पूजा का विधान बताया गया है। मां दुर्गा की तीसरी शक्ति का नाम है मां चंद्रघंटा। मां चंद्रघंटा की कृपा से अलौकिक वस्तुओं के दर्शन होते हैं, दिव्य सुगंधियों का अनुभव होता है, अलग-अलग प्रकार की दिव्य ध्वनियां सुनाई देने लगती हैं। मां चंद्रघंटा का यह स्वरूप परम शांतिदायक है, कल्याणकारी है। मां चंद्रघंटा के मस्तक में घंटे के आकार का अर्ध चंद्र बना हुआ है, इसी कारण से इन्हें मां चंद्रघंटा देवी कहा जाता है। मां चंद्रघंटा के शरीर का रंग स्वर्ण के समान चमकीला है। मां चंद्रघंटा के 10 हाथ हैं, उनके दसों हाथों में खड़ग आदि शस्त्र हैं, बाण आदि अस्त्र हैं। मां चंद्रघंटा का जो वाहन है वो सिंह है। मां चंद्रघंटा की मुद्रा युद्ध के लिए उद्यत रहने की होती है। मां चंद्रघंटा की कृपा से आपके हमारे समस्त पाप और बाधाएं विनष्ट हो जाती है। मां अपने भक्तों के कष्ट का निवारण बहुत जल्दी कर देती है। कहते हैं ना कि पुत्र कपूत हो सकता है, लेकिन माता कभी कुमाता नहीं हो सकती है। जो मां चंद्रघंटा की आराधना करता हो वो सिंह की तरह पराक्रमी होता है, शेर की तरह पराक्रमी होता है, शेर की तरह निर्भय हो जाता है।
मां चंद्रघंटा के घंटे की ध्वनि सदा अपने भक्तों को प्रेत बाधा से रक्षा करती है। कोई सात समंदर पार टोना टोटका भी नहीं कर सकता है जो मां चंद्रघंटा की आराधना करता हो। मां चंद्रघंटा की आराधना से वीरता, निर्भयता के साथ साथ सौम्यता, विनम्रता का विकास होकर मुख, नेत्र, संपूर्ण काया में कांति गुण की वृद्धि होती है। स्वर में दिव्य अलौकिक माधुर्य का समावेश हो जाता है। तो इस प्रकार नवरात्रा के तृतीय दिवस मां चंद्रघंटा की पूजा का विधान बताया गया है।
जी, और पंडित जी अब आपसे पूजन विधि और विशेष मंत्र जानना चाहेंगे।
तो शारदीय नवरात्र के तृतीय दिवस स्नान आदि से निवृत्त होने के पश्चात सुनहरे या पीले रंग के वस्त्र धारण करके, ध्यान रखिएगा रंग भी मैं आपको साथ में बता रहा हूं, सुनहरे या पीले रंग के वस्त्र धारण करके उत्तर दिशा की तरफ मुख करके अपने आसन पर बैठ जाइएगा। आपने स्थापना कर रखी है प्रति प्रतिपदा तिथि से, तो मां चंद्रघंटा के स्वरूप का तृतीय दिवस आपको विधिवत पूजन करना है, पंचोपचार पूजन करना है। मां चंद्रघंटा को केसर मिश्रित कच्चा दूध अर्पण करना है, पंचामृत अर्पण करना है, अनार के फल के रस से, सुगंधित इत्र के जल से मां चंद्रघंटा को स्नान करवाना है। स्नान के पश्चात मां चंद्रघंटा को लाल वस्त्र पहनाइए, सुनहरे वस्त्र पहनाइए, माता को पुष्प माला अर्पण कीजिए, सिंदूर अर्पण कीजिए, श्रृंगार की सामग्री अर्पण कीजिए, गौगत का दीप अर्पण कीजिए, चंदन की अगरबत्ती प्रज्वलित कीजिए। मां चंद्रघंटा को अबीर अर्पण कीजिएगा। ये याद रखने वाला विषय है कि मां चंद्रघंटा को सफेद कमल पुष्प पसंद आता है, पीले गुलाब की माला पसंद आती है। तो सफेद कमल का पुष्प, पीले गुलाब की माला मां चंद्रघंटा को अर्पण करें। भोग में मां को केसर की खीर और दूध से बनी मिठाई का भोग लगाइए। पंचामृत, चीनी में मिश्री भी हम माँ को अर्पण कीजिए। एक विशेष मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस मंत्र का 108 बार जाप करना है और भोग जो है वो किसी सुहागिन महिला को दान करना है। जाप के पश्चात माँ चंद्रघंटा की aarti करनी है, पुष्पांजलि करनी, क्षमा प्रार्थना करनी है। तृतीय दिवस का जो पूजन मंत्र रहेगा, या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु माँ चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। इस मंत्र का यथाशक्ति आपको जाप करना है।
जी, और पंडित जी अब आपसे जानना चाहेंगे कि पूजन का शुभ मुहूर्त क्या है?
जी बिल्कुल, आइए जानते हैं मां चंद्रघंटा के पूजन का सबसे शुभ समय क्या रहेगा।
तो मां चंद्रघंटा की आराधना का नवरात्रा के तृतीय दिवस अर्थात शनिवार को सबसे शुभ समय प्रातः सात बजकर चौवन मिनट से प्रातः सात बजकर चौवन मिनट से प्रातःकाल नौ बजकर बीस मिनट तक रहेगा। आप सभी दर्शक इस समय का ध्यान रखिएगा। इस समय में मां चंद्रघंटा की पूजा उपासना से निश्चित तौर पर मां आपसे प्रसन्न होगी, आपके मनोकामनाओं को पूर्ण करेगी।
जी पंडित जी, क्योंकि आपने मुहूर्त भी बताया कैसे क्या पूजन मंत्र होना चाहिए, अब आपसे जानना चाहेंगे कि क्या उपाय हम कर सकते हैं जिससे देवी खुश हों।
विशेष उपाय मैं आज आपको बता रहा हूं, हर दिन का उपाय भी साथ में बताऊंगा आपको। शारदीय नवरात्रि तृतीय दिवस अंतर्गत विशेष उपाय। तो शारदीय नवरात्रा के तृतीय दिवस सांवली रंग की ऐसी विवाहित महिला हो, रंग उसका सांवला हो और विवाहित सुहागिन महिला हो जिसके चेहरे पर तेज हो, उसको अपने घर पे बुलाइएगा और उनके चरणों का पूजन कीजिएगा। भोजन में दही और हलवा अवश्य खिलाइएगा, भेंट में कलश और मंदिर की घंटी प्रदान कीजिएगा। निश्चित तौर पर जो भी आपकी मनोकामना होगी वो पूर्ण होगी। शारदीय नवरात्र का तीसरा दिन जो होता है उसे सिंदूर तृतीया के नाम से भी जाना जाता है। सनातन धर्म में किसी भी विवाहित स्त्री के लिए सिंदूर बहुत जरूरी है और पवित्र माना गया है। सिंदूर को सुहाग की निशानी मानी जाती है। ये बात अलग है कि आजकल विवाहित महिलाएं भी सिंदूर नहीं लगाती हैं, फैशन है। बहुत प्राचीन मान्यता है कि महिलाओं के द्वारा अपने पति की लंबी आयु के लिए महिलाएं अपनी मांग में सिंदूर भरती हैं। विवाहित होकर सिंदूर नहीं लगाना, सूनी मांग रखना बहुत ही अशुभ माना जाता है। इसलिए हर विवाहित महिला के लिए मान्यताओं और रीति रिवाज के अनुसार सिंदूर लगाना बहुत जरूरी होता है। तो विवाहित स्त्रियों के लिए सिंदूर तृतीया, ये तिथि है, वो सिंदूर तृतीया कहलाती है, बहुत ही महत्वपूर्ण मानी गई है। सिंदूर तृतीया के दिन विवाहित महिलाओं को मां चंद्रघंटा को सिंदूर अवश्य अर्पण करना चाहिए। तृतीय दिवस माता रानी को सिंदूर अर्पण करने से सुहागिन महिलाओं के सौभाग्य में वृद्धि होती है, घर में सुख शांति समृद्धि आती है। सिंदूर तृतीया के दिन माता को सिंदूर चढ़ाने से दाम्पत्य जीवन के सभी क्लेश दूर होते हैं। सिंदूर को माता रानी की पूजा के लिए बहुत जरूरी और विशेष रूप से शामिल किया जाता है। सिंदूर के बिना माता रानी की पूजा कभी पूर्ण नहीं होती है। तो हर स्त्री को, चाहे वो कुमारी हो या विवाहित हो, नवरात्रा के तीसरे दिन माता रानी को सिंदूर जरूर अर्पण करना चाहिए। सिंदूर तृतीया के दिन एक सुहागिन स्त्री दूसरी सुहागिन स्त्री के सिंदूर लगाए, एक सुहागिन स्त्री दूसरी सुहागिन स्त्री के सिंदूर लगाए तो सदा सुहागन रहने का आशीर्वाद मिलता है। तो आप भी इस मान्यता को अपनाते हैं तो कोई बुराई नहीं है इसमें, अपनत्व में बढ़ावा ही होने वाला है। सिंदूर तृतीया माता रानी को पर्याप्त मात्रा में सिंदूर चढ़ाएं। सिंदूर तृतीया को चढ़ाने के पश्चात बचा हुआ सिंदूर माता का प्रसाद समझकर अपने पास रख लें और उसी सिंदूर को प्रसाद समझकर प्रतिदिन अपनी मांग में भरना शुरू कीजिए। अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होगी, पति का पूरा प्यार मिलेगा, पति आपके हमेशा कहने में रहेंगे। सिंदूर से माता रानी को चढ़ाए सिंदूर से अपने घर के मुख्य प्रवेश द्वार पर स्वस्तिक का चिन्ह बना दीजिए। आपके घर में सुख शांति समृद्धि का प्रवेश रहेगा, नकारात्मक शक्तियां दूर रहेगी। यही नहीं, यदि पति किसी विशेष कार्य से घर से बाहर जा रहे हैं तो उस सिंदूर से पति को तिलक लगाकर भेज दीजिए, निश्चित तौर पर उसके कार्य में सफलता प्राप्त होगी।
चलिए एक छोटे से ब्रेक के लिए रुकते हैं, आप कहीं मत जाइएगा, जल्द लौटते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज हम आपको नवरात्र के बारे में खास उपाय, मंत्र, विधि बता रहे हैं। मां चंद्रघंटा का दिन है और उसके बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि तीसरा दिन मां चंद्रघंटा का दिन होता है। तो अब आपको क्या खास उपाय नवरात्र में करने हैं ये अब हम आपको बताते हैं।
शारदीय नवरात्र में साधारण सिंदूर को कैसे बनाएं चमत्कारिक, आइए उसको समझ लेते हैं। जैसे मैंने कहा कि सिंदूर तृतीया के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो नवरात्रा के तीसरे दिवस मां चंद्रघंटा की चमत्कारिक सिंदूर साधना करके, मां का विधिवत पूजन करके 1188 बार कुछ मंत्र मैं आपको बताऊंगा, उनका जाप आपको करना है। उन जाप से सिंदूर को अभिमंत्रित करके उसे आप चमत्कारिक बना सकते हैं स्वयं अपने घर में। सभी मंत्रों का 1188 बार जाप करना अति आवश्यक है, यानी प्रत्येक मंत्र की 11 माला आपको कम से कम करनी है। ये साधना आपको नवरात्रि के तीसरे दिन करनी है। विधिवत 1188 बार मंत्रों का जाप करना है। इसे ही सिंदूर साधना कहते हैं। इससे आप साधारण से सिंदूर को भी अभिमंत्रित करके उसे चमत्कारिक बना सकते हैं। सभी मंत्रों को 1188 बार जाप करना है, यानी प्रत्येक मंत्र का 11 माला जाप करना है। मंत्र आप किसी पेपर पे या डायरी में लाल पेन से लिख कर रख सकते हैं। सबसे पहला मंत्र जो है वो मैं आपको बता देता हूं। या देवी सर्वभूतेषु मां चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मां चंद्रघंटा रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। दूसरा मंत्र, इस मंत्र की 11 माला। अब दूसरा मंत्र और बता रहा हूं, उसकी भी 11 माला करनी है। ओम ऐं श्रीं शक्ति नमः, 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 ओम ऐं श्रीं शक्ति नमः।
इन दोनों मंत्र की ग्यारह ग्यारह माला जाप करके आप उस सिंदूर को, साधारण से सिंदूर को चमत्कारिक बना सकती हैं। उस सिंदूर को माता रानी के चरणों में अर्पण करके फिर उस सिंदूर के जो मैंने आपको पूर्व में उपाय बताए उन उपाय को करिए। निश्चित तौर पर सिंदूर तृतीया के दिन इस तरीके से अभिमंत्रित किया गया सिंदूर आपके सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करेगा। यदि आप कर्ज से पीड़ित हैं, लाख प्रयास करने के बाद भी कर्जा उतरने की जगह बढ़ता जा रहा है, ऋण बढ़ता जा रहा है, जो मां चंद्रघंटा की कृपा आपको मिल सकती है। कैसे? ओम दारिद्र्य दुख भयहारिणी का त्वदन्या सर्वोपकार करनाय सदार्थ चित्ता। ओम दारिद्र्य दुख भयहारिणी का त्वदन्या सर्वोपकार करनाय सदार्थ चित्ता। इस मंत्र का जाप आपको करना है 108 बार। नियम मान लीजिए, इस मंत्र का जाप करें, ऋण उतरते देर नहीं लगेगी, कर्ज से मुक्ति मिलते देर नहीं लगेगी। कुछ सरल उपाय भी मैं आपको बता रहा हूं ऋण से मुक्ति के लिए। मां चंद्रघंटा की कृपा से बहुत जल्दी कर्ज से मुक्ति मिलेगी। कच्चे आटे की लोई, कच्चे की आटी, कच्चे आटे की लोई में गुड़ भर लीजिएगा। कच्चे आटे की लोई में गुड़ भर के उसे पानी में बहा दीजिएगा, बहता हुआ पानी या पवित्र कुंड हो उसमें डाल दीजिएगा। मछलियां भी खा जाएंगी उसको, मछलियों को डाल दीजिएगा। बहुत जल्दी आपको ऋण से मुक्ति मिलेगी। कमल गट्टे आपको पूजा सामग्री की शॉप पे मिल जाएंगे, कमल गट्टे ले आइएगा, उनको पीस कर देशी घी की सफ़ेद बर्फी उसमें मिलाकर फिर हवन कीजिएगा। उस हवन के अंदर माता रानी के हवन में उसकी 21 आहुतियाँ दीजिएगा नवार्ण मंत्र के साथ, ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे। कर्ज बढ़ने की जगह घटने लगेगा। पीली कौड़ियां हरसिंगार की जड़ को रौली, अक्षत, पुष्प, धूप दीप से पूजन करके धारण करें या अपने पास में रखें तो बहुत जल्दी ऋण से मुक्ति मिलती है, धन आगमन का मार्ग प्रशस्त होता है। सफेद कपड़े में 5 गुलाब के पुष्प, चांदी का टुकड़ा, चावल, गुड़, इन सब सफेद कपड़े में रखकर सामग्री को 11 बार गायत्री मंत्र का पाठ करें। मेरी परेशानी उतर जाए, मेरा कर्ज उतर जाए, मनी मन ऐसा विचार करते हुए बहते हुए जल में प्रवाहित कर दिए, आपका जो कर्जा है आपसे दूर चलता जाएगा। कमल की पंखुड़ियों में मक्खन मिश्री मिलाकर भोग लगाकर 48 लौंग और 6 कपूर की आहुति नवार्ण मंत्र ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय के साथ में दीजिए। केले के पेड़ की जड़ में रोली, अक्षत, पुष्प, जल अर्पण करें। नवमी वाले दिन केले के पेड़ की थोड़ी सी जड़ उनसे आज्ञा लेके उसको तोड़कर अपनी तिजोरी में रख दे, कर्ज से मुक्ति मिलेगी। जरूरतमंदों को, गरीबों को काले कपड़ों का दान अवश्य करें। मां चंद्रघंटा प्रसन्न होगी, मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहेगी, घर में धन वर्षा होगी।
मिट्टी की हांडी में बनी काली उड़द की दाल, मिट्टी की हांडी में बनी काली उड़द की दाल मां चंद्रघंटा को भोग लगाइएगा, उसके बाद सेवन कीजिएगा। अस्थमा, दमा जैसी बीमारियों में फायदा होगा। पांच अनार के फल, पांच अनार के फल माता रानी के मंदिर में चढ़ाकर उसमें से तीन अनार छोटी कन्याओं को दे दीजिएगा, एक अनार बटुक को दे दीजिएगा। पढ़ने वाले बच्चे इस उपाय को करें, एग्जाम में सौ परसेंट सफलता मिलेगी। एक दाल की कचौरी ले लीजिएगा, प्याज वाली कचौरी नहीं, दाल की कचौरी, उस पर थोड़ी सी हरे धने की चटनी डालकर किसी छोटी कन्याओं को नवरात्रा के तीसरे दिवस खिला दीजिएगा। बड़े से बड़ा कर्ज भी चुटकियों में दूर होता हुआ दिखाई देगा। नौकरी व्यापार में सफलता के लिए अपने ऑफिस की दराज में, शोरूम के कैश काउंटर में तृतीय दिवस एक बिस्कुट का बड़ा पैकेट रखिएगा। शाम को जब आप घर जाएं तो बिस्कुट का पैकेट किसी कन्या को दान में दे दीजिएगा। नौकरी व्यापार में सफलता प्राप्त होगी। पूर्ण दाम्पत्य सुख प्राप्त करने के लिए संध्या समय में अपने बेडरूम के मध्य में एक प्लेट में फिटकरी के टुकड़े रखकर गुलाबी मोमबत्ती जलाइएगा। मां चंद्रघंटा का ध्यान रखिएगा, पति पत्नी के बीच में जो कड़वाहट है वो खत्म होगी। नवरात्रा के तीसरे दिवस घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ थोड़े थोड़े से एक एक दो दो चुटकी काले तिल छिड़क दीजिएगा। आपके घर में किसी भी तरह की अला बला दोष है वो दूर भागेगी और घर में सिर्फ शुभता का संचार होगा।
जी पंडित जी, आ, क्योंकि मां चंद्रघंटा के दिन की हम बात कर रहे हैं, तो ऐसे में मां चंद्रघंटा को क्या हमें प्रसाद चढ़ाना होता है या विशेष प्रकार की कोई पोशाक उस दिन माँ को पहनानी है?
जी बिल्कुल, चूँकि माँ को सुनहरी रंग बहुत पसंद है, माँ चंद्रघंटा की जब भी आप पोशाक अर्पण करें, आप माँ चंद्रघंटा की पूजा में सुनहरी रंग की पोशाक, गोल्डन कलर जिसको हम कहते हैं, सूर्य के रंग की पोशाक जो है वो माता रानी को अर्पण करें। अगर आपके पास में कोई देवी मंदिर है तो नवरात्रा के तृतीय दिवस यदि आप किसी मनोकामना को लेकर सुनहरे रंग, रंग की साड़ी या पोशाक अगर माँ चंद्रघंटा को अर्पण करते हैं तो निश्चित तौर पर माँ चंद्रघंटा आपकी परेशानी को दूर करती है, आपकी मनोकामना को पूर्ण करती है। इसी प्रकार उन्हें भोग के रूप में या तो आप केसर वाली खीर का भोग लगा सकते हैं, केसर वाली खीर का भोग लगा सकते हैं, पीली जो केसर की बर्फी आती है उसका आप भोग लगा सकते हैं। ये ध्यान रखिए, वैसे तो अष्टमी नवमी के दिन कन्या पूजन का विधान है, लेकिन प्रतिदिन यदि एक कन्या का पूजन किया जाए और उसे खीर पूड़ी प्रसाद चने इत्यादि खिलाए जाएं, उसे दक्षिणा इत्यादि दी जाए, तो निश्चित तौर पर नौ दिवस के अंदर माता रानी आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती है और आपके सभी कष्टों को दूर करती है।
जी पंडित जी, ये तो चंद्रघंटा माँ की हमने बात की, लेकिन नवरात्र के जो दिन होते हैं विशेष कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमें इन दिनों में ध्यान रखनी चाहिए?
देखिए, चूंकि नवरात्र के नौ दिवस माता रानी की आराधना की जाती है, कन्याओं की आराधना की जाती है। संकल्प ये करना है कि नवरात्रा के नौ दिवस तक वैसे जीवन में कभी नहीं करनी चाहिए। किसी भी महिला का आपको अपमान नहीं करना है। आपकी पत्नी हो, आपकी माँ हो, आपकी बिटिया हो, आपकी बहन हो, कड़वे बोल नहीं बोलने हैं, कड़वे वचन नहीं कहने हैं। किसी भी दूसरी कन्या को गलत दृष्टि से नहीं देखना है। नवरात्रा के नौ दिवस प्याज लहसुन इत्यादि का सेवन नहीं करना है। नवरात्रा के नौ दिवस मांस मदिरा इत्यादि का सेवन नहीं करना है। नवरात्रा के नौ दिवस पूर्ण ब्रह्मचर्य का पालन करना है। नवरात्रा के नौ दिवस कन्याओं को भोग देना है। नवरात्रा के नौ दिवस तक एक समय भोजन करना है। नवरात्रा के नौ दिवस तक जितना दान कर सकते हैं, अन्न का दान करे, धन का दान करे, वस्त्र का दान करे। भगवान कहते हैं कि तेरा तुझको अर्पण, मैं अपने पास कुछ नहीं रखता हूँ, समय आने पे तुझे वापस लौटा लौटा देता हूँ। तो इस प्रकार ये छोटी-छोटी बातें हैं, इन चीज़ों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए।
चलिए, तो कुछ छोटी-छोटी चीज़ें जिनका आपको ध्यान रखना है और इस नवरात्र को आप इस तरह से अच्छा बना सकते हैं, शुभ बना सकते हैं। पंडित जी, बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी के लिए।
जयकारा शेरावाली का बोल सांचे दरबार की जय।
तो हमारे विशेष प्रोग्राम में इतना ही। आप देखते रहिए First India News. नमस्कार।